हाँ भाई नमस्कार, राम राम। तो कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी ठीक होंगे मेरे दोस्त। आज एक नई वैकेंसी पे बात करेंगे। काफ़ी एस्पिरेंट ये पूछ रहे हैं कि जो अपनी जो नई वैकेंसी है, computer anudeshak की वैकेंसी है, जो पिछली बार काफ़ी पद वैकेंट भी रह गए थे, है ना, काफ़ी पद चालीस परसेंट मतलब जिन एस्पिरेंट्स के नहीं आए थे, मतलब पेपर भी क्वालिफाई नहीं हो उनका हुआ था, तो वो भी क्या हो गए थे, बाहर हो गए थे और पोस्टें खाली रह गई थी। किसमें? computer anudeshak में। तो ठीक है मेरे दोस्त, आज इस पे बात करेंगे कि कितनी पोस्टें आने वाली हैं और कुछ बच्चे ये भी डाउट हो रहा है कि योग्यता में कुछ बदलाव तो नहीं करेंगे सर। और दूसरी बात इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है कि CET में क्या इस भर्ती को शामिल किया जाएगा। चलो इस पे बात करेंगे, कुल पद कितने होने वाले हैं, क्या होने वाला है। पहले तो बात यूँ कर लेते हैं, योग्यता के बारे में बात करेंगे। जो एस्पिरेंट अगर अभी अपेयरिंग में है, आप ये मान के चलो कि सीधी सी बात है, जो सेकेंड ईयर में है ना, जो बीसीए में है या फिर जिनके बैचलर डिग्री है ना, जो सेकेंड ईयर में, अभी मैं आपको योग्यता दिखाऊंगा, आप वो देख लीजिएगा। पहले हम बात करते हैं कि जो वैकेंसीज थी ना, अब कितनी वैकेंसीज इसमें आने वाली है, किसमें, basic computer anudeshak में। ये कुछ अनुशंसा है जो पदों में कितने पद वैकेंट थे, कितने पद पद स्वीकृत हो चुके थे, ये सारी पदों पे अपन बात करेंगे कि भाई जो basic computer anudeshak की भर्ती है, सीनियर की भी बात, वरिष्ठ की बात कर लेंगे और जो बेसिक की है उसकी भी बात कर लेंगे। जो पिछली बार समथिंग ये मान के चलो दस हज़ार समथिंग पद आए थे ओनली basic computer anudeshak के, वरिष्ठ के अलग थे दो ढाई हज़ार समथिंग, बारह हज़ार के समथिंग पद थे। लेकिन basic computer की अपन बात करें, इसमें बच्चों के चालीस परसेंट भी नहीं आ पाए थे, वो डिस्क्वालीफाई हो गए। तो सिंपल सी बात है कि बेसिक जो अपना computer anudeshak है, शिक्षा विभाग की बात कर रहा हूं मैं, ना कोई संस्कृत विभाग की बात कर रहा हूं मैं, ओनली शिक्षा विभाग की बात कर रहा हूं। पैंतालीस सौ कितने पद, पैंतालीस सौ छियासी पद इसमें मेंशन किए हुए हैं। अब इसमें से कितने पद स्वीकृत होते हैं आप सभी के लिए, मान लो चार हज़ार होते हैं, एक पैंतीस सौ होते हैं, एक साढ़े तीन हज़ार होते हैं, एक तीन हज़ार होते हैं, कितने होते हैं, जितने भी पद स्वीकृत होंगे, ठीक है। स्वीकृत स्वीकृति अभी तक कोई प्रोसेस नहीं हुआ है। मैं आपको एकदम सीधी बात बता रहा हूँ को भाई नो बकवास कोई भी चीज़ की, अभी तक ना विभागीय प्रक्रिया हुई है, अभी इसमें समय लगेगा। कितना लगेगा, जो बच्चे मास्टर डिग्री में, सॉरी, जिनकी भी अंडर ग्रेजुएट बच्चे हैं, जैसे मान लो सेकंड ईयर में है, अपेयरिंग में हो चुके हैं, फाइनल हो चुकी है जिनकी, वो इसकी आगे प्रिपरेशन कर सकते हैं, ठीक है। इसके बारे में जो भी एस्पिरेंट है ना, एक अपना स्ट्रेटेजी वीडियो अलग से आ जाएगा। जो भी आप computer anudeshak की प्रिपरेशन करने वाले एस्पिरेंट है ना, उनके अलग से लिए एक स्ट्रेटेजी वीडियो अपना आ जाएगा, उसमें बुक भी अपन रिकमेंड कर देंगे, कौन सी बुक बेस्ट रहेगी, क्या रहेगा, तो वो बातें बाद की है। पहले आप अपनी योग्यता जांच लीजिएगा कि भाई इसके लिए मैं योग्य हूँ कि नहीं हूँ। ऐसा ही मैं बोल दूँ कि ठीक है मैं प्रिपरेशन कर रहा हूँ computer anudeshak की, और यही नहीं पता है कि योग्यता क्या होने वाली है, वो अपन आगे बात करेंगे। लेकिन इतने पद स्वीकृत इसमें है, ये आप देख सकते हो, ठीक है।
पिछली बार भी वैकेंट रह गए थे, इसमें और वैकेंसी भी है काफ़ी सारी। जो कनिष्ठ सहायक है, बहुत सारी सूचना सहायक की अब कुछ नहीं है, संगणक वालों के लिए भी कुछ नहीं है, इसमें एक जीरो पोस्ट दिखा रखी है। अभी ये मेंशन फिर से शेड्यूल शेड्यूल होगी नवंबर दिसंबर तक, तो बाद में और इसमें अपडेट आ जाएगी। तो ये चीज़ें सारी जो भी है ना, प्रयोगशाला सहायक वगैरह, मैं अलग से वैकेंसी वैकेंसी के बारे में बता दूंगा भाई, अलग अलग वैकेंसी आई हुई है। आज अपन सिर्फ computer anudeshak की बात करेंगे। या देखो वरिष्ठ के लिए तो आपकी ये योग्यता होनी चाहिए। I hope आपको आ, सही से नहीं दिख रहा तो टेलीग्राम पे भेज दिया जाएगा, वहाँ से आप अपनी योग्यता को देख लीजिएगा। ये basic comput के लिए है ना। अब वरिष्ठ के लिए आपके पास में मास्टर डिग्री होनी चाहिए और computer anudeshak के लिए आपके पास में बैचलर डिग्री डिग्री होनी चाहिए, है ना। तो वरिष्ठ computer के लिए अपन बता दें मेरे दोस्त कि आपके पास में कोई भी यूनिवर्सिटी है, ठीक है, उसके अनुसार आपके पास में क्या होना चाहिए, एम ई होनी चाहिए, मास्टर इन इंजीनियरिंग। आपके पास में कहने का मतलब है अगर आप वरिष्ठ के लिए एलिजिबल होते हैं तो उसके लिए आपको मास्टर डिग्री चाहिए IT sector के अंतर्गत। ये सारी डिग्रीज आप देख लीजिएगा। IT sector information जो टेक्नोलॉजी है उसमें आपके पास में एक डिग्री होनी चाहिए। एमएससी आपके पास कंप्यूटर साइंस से किया हुआ है तो आप इसमें एलिजिबल हो। Master in computer application MCA, आपके पास एमसीए है, मास्टर डिग्री एमसीए आपके पास है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो, ठीक है। और ये सारी बैचलर डिग्री आ गई जिसमें आपके जो basic computer anudeshak हैं, जो आपके पास में ग्रेजुएशन आपके पास किसी भी स्ट्रीम से है, पीजीडीसी का डिप्लोमा आपके पास में है तो आप एलिजिबल हो, या फिर आपके पास में बीसीए है और ये इंजीनियरिंग की सारी IT sector की जितनी भी इसमें डिग्रीज दे रखी है आप इसको देख लीजिएगा, है ना। सीएस की जितनी भी डबल ई की, टी आई की, ई आई सी की जितनी भी आपके पास में डिग्रीज है वो मान्य है, आप एलिजिबल इसमें हो, ठीक है। इसमें बैचलर डिग्री है, इसमें मास्टर डिग्री है, दोनों में इतना ही फ़र्क है, बाकी दोनों अच्छी है। ये मैट्रिक लेवल मैट्रिक लेवल टेन की है, ये शायद एट्थ की है ना, दोनों में अच्छी खासी सैलरी है। बाकी सबसे इम्पोर्टेंट बात मैंने आपको बताई दी मेरे दोस्त कि इतनी पोस्ट इसमें आने वाली है, तो आप इसकी प्रिपरेशन आराम से कर सकते हो जिनके पास ये डिग्री है, जिनके पास में जो मैंने अभी क्वालिफिकेशन बताई ये आपके पास में है। ये मत सोचना कि मेरे पास आर के आर के सी एल का, आर एस I T का डिप्लोमा है, सर्टिफिकेट है, उनसे काम चल जाएगा, उनसे काम नहीं चलेगा। अब वैकेंसी कब तक आ सकती है, है ना। कुछ बच्चे पूछ रहे हैं कि कब तक वैकेंसी आ सकती है, तो वैकेंसी का देखो अनुमान लगा सकते हैं मेरे दोस्त, है ना। क्या हो सकता है, हम एक अनुमान लगा सकते हैं कि भाई चार हज़ार पदों पे, कितने, चार हज़ार पदों पे वैकेंसी आपको देखने को मिल सकती है। कब तक, अभी इसकी कोई विभागीय प्रक्रिया नहीं हुई है मेरे दोस्त, कोई भी विभागीय प्रक्रिया इसमें नहीं हुई है। अब आपको इतना ही ध्यान रखना है कि अगर आपके पास में एक ईयर है ना, तो इसकी प्रिपरेशन आप स्टार्ट कर दो। अगर आप सेकेंड ईयर में हो, बीसीए जो भी आपके पास में डिग्रीज हैं, अगर आप अपेयरिंग क्लास में हो तो आप प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिएगा मेरे दोस्त, ठीक है। प्रिपरेशन स्टार्ट कर दोगे, बेनिफिट आपको होगा। एक साल के कम से कम मिनिमम आपको प्रिपरेशन करनी पड़ेगी। इसके संबंधित जितनी भी अपने पास इन्फॉर्मेशन आएगी वो टेलीग्राम के माध्यम से आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी मेरे दोस्त। टेलीग्राम की लिंक आपको चैट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आपको मिल जाएगी, तो आप कमेंट बॉक्स में जाइए या फिर आप जाइए टेलीग्राम पे जाइए, Burdak Academy नाम सर्च कीजिएगा, वहीं आपको टेलीग्राम मिल जाएगा। कोई और इन्फॉर्मेशन आपको लेनी है तो सुनील चौधरी वाई टी के नाम से आपको Instagram पे जाइए, वहाँ फॉलो कीजिएगा और वहाँ पे कोई भी अपडेट पूछनी है आपको तो मैसेज कीजिएगा, ठीक है। तो यह बात थी मेरे दोस्त, जो भी अपडेट आएगी टेलीग्राम के माध्यम से आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी। बाकी अच्छी खासी पोस्ट भी आएगी। पिछली बार की तरह ये मैं सोचना, पेपर ठीक ठाक था, है ना, पेपर ठीक अच्छा पेपर था जो computer anudeshak है बेसिक का, वरिष्ठ का मीडियम था, मीडियम से भी नीचे था, लेकिन ये मान के चलो वरिष्ठ उसका जो बेसिक है इसका पेपर लो था, नॉर्मल था, ठीक है भाई। बाकी मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में। I hope आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा। आप प्रिपरेशन एक साल तक करो भाई, I think तब जाके ऐसा होगा कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है मेरे भाई। बाकी देखो जैसा भी है आपकी थिंकिंग वैसी है कि सर नहीं भर्ती आएगी, आएगी कि नहीं आएगी, कोई इसका कुछ अता पता नहीं है। पद वैकेंट पड़े, वैकेंसी तो आनी ही आनी है। लास्ट ये मान के चलो आप इस साल के एंड तक आपको वैकेंसी देखने को मिल सकती है, I think, जहां तक मेरे को लगता है। बाकी आप प्रिपरेशन करोगे तो मान लो नेक्स्ट ईयर भी आई ना जनवरी फरवरी में, तो बाद में आपको दो तीन महीने का टाइम दिया जाएगा, तो आप प्रिपरेशन कीजिएगा। बाकी जो भी आपको रिक्वायर्ड होगी इन चीज़ों की, जो भी स्टडी मटेरियल होगा, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, आपकी जो भी राय है वो भी कमेंट में रख देना। बाकी मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक आप सभी को जय हिंद, जय भारत।